StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to StudyIQ. Friends, आप जानते हैं कि gc leong की सीरीज हमने शुरू की है। 40 लेक्चर्स में आपकी gc leong जो है वो पूरी हो जाएगी। ये पार्ट जो है आपका चैप्टर 2 का पार्ट 1 होगा। अब चैप्टर 2 के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि आपका सेकंड चैप्टर जो gc leong का वो क्या है। तो exactly the chapter is about the earth crust. तो बेसिकली हमने अभी तक जो चैप्टर 1 में देखा था उसमें हमने देखा गैलेक्सीज के बारे में अंडरस्टैंड किया, उसने हमने, अ, स्टार्स के बारे में देखा, वहाँ पे हमने प्लेनेट के बारे में देखा, मून के बारे में समझा, तो अलग-अलग कंडीशंस के बारे में हमने बात की और फिर फाइनली हमने देखा था कि अर्थ की एग्जैक्ट शेप कैसी है and we get to know कि अर्थ की शेप क्या आपका स्फेरिकल है। उसके बाद दो इंपॉर्टेंट चीजें वहां पे भी हमने देखी थी, आपका लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स के बारे में हमने डेफिनेटली बात किया था। राइट here हम कोशिश करने वाले हैं, हम स्टडी करेंगे यहाँ पे अर्थ के क्रस्ट के बारे में। तो डेफिनेटली अब हम अर्थ के ऊपर आ चुके हैं। जैसा मैंने पहले भी बताया था कि we will zoom in कि यूनिवर्स होगा, गैलेक्सी होगी, सोलर सिस्टम होगा, प्लेनेट होगा और फिर अर्थ आएगा। अब अर्थ के इंटीरियर के बारे में आज हम स्टडी करने वाले हैं कि एग्जैक्टली अर्थ के इंटीरियर के अंदर मुझे क्या प्रोसीजर, क्या सिस्टम जो है वो देखने को मिल जाता है। तो right here we get to know कि अर्थ के क्रस्ट की जब हम बात करते हैं तो मुझे पता लगता है कि अर्थ जो है that got formed around 4500 million years ago. अर्थ कब बना था? अर्थ बना था आपका 4500 million years ago अर्थ की फॉर्मेशन हुई थी। अब जब अर्थ की फॉर्मेशन 4500 मिलियन ईयर्स अगो हुई थी तो what I get to know at this place कि जब अर्थ की फॉर्मेशन हुई तो उस टाइम के एविडेंसेस को कलेक्ट करके किसी चीज को कैलकुलेट करना, आप भी मानते हैं कि ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हमें फ्यूचर या फिर हमें हिस्ट्री के बारे में जानना है तो डेफिनेटली हमारा इंटरेस्ट होना चाहिए कि हमें अर्थ के इंटीरियर के बारे में पता हो। तो यहाँ जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली अर्थ के इंटीरियर के अंदर क्या है, कि क्या अर्थ एक होलो बॉल की तरह है, क्या अर्थ एक सॉलिड बॉल की तरह है, या फिर अर्थ का आउटर सरफेस सॉलिड है और इंटर सरफेस जो है आपका वो लिक्विड नेचर में है। That we will try to focus upon. तो यहाँ मुझे पता लगता है जब हम अर्थ के इंटीरियर पे जाते हैं तो हम अर्थ को स्पेसिफिकली कुछ पार्ट में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला जो पार्ट होता है जो सबसे बाहर हमें नजर आता है, मतलब जहां पे आप और मैं रह रहे हैं, वो पार्ट होता है आपका, उसको क्रस्ट बोलते हैं। ठीक है, तो आउटर मोस्ट जो पार्ट होगा आपके अर्थ का वो क्या कहलाएगा, वो आपका क्रस्ट कहलाएगा, क्योंकि काफी सारी कंसेंट्रिक लेयर्स हैं। सबसे पहला पार्ट आपका क्रस्ट कहलाता है। You get to know कि क्रस्ट जो है आपका, अगर उसको थोड़े से मेंटल पार्ट जो सेकंड लेयर है उसके भी अगर कुछ सॉलिड पार्ट को एड ऑन कर दिया जाए, मतलब क्रस्ट प्लस जो सॉलिड मेंटल है उस पार्ट को अगर एड ऑन कर दिया जाए तो हम उसको किसके नाम से जानते हैं, लिथोस्फीयर के नाम से जानते हैं। और मुझे पता लगता है ये लिथोस्फीयर सिलिका और एल्यूमिनियम से बना हुआ होता है और दोनों ही काफी लाइट मटेरियल की तरह नजर आते हैं। अच्छा दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे सर अर्थ का क्रस्ट जो है वो तो वो हो गया जहां पे हम रह रहे हैं, तो what about ocean?
माय डियर फ्रेंड, जो ओशियन का सरफेस है और जो आपके बेसिकली दैट इज जिस पे हम कॉन्टिनेंट पे हम रह रहे हैं, वो दोनों ही क्रस्टल पार्ट है। बस ये डिफरेंस इतना है कि एक आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट बोलते हैं हम उसको और दूसरा आपका क्या कहलाता है, ओशियनिक क्रस्ट कहलाता है, ठीक है। सो नो डाउट कि ओशियनिक क्रस्ट काफी थिन होता है और आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है वो काफी हैवी होता, सॉरी काफी थिक होता है। थिक होता है उसके बावजूद भी जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है वो काफी लाइट होता है, काफी हल्का होता है, और ये जो ओशियन क्रस्ट है ये काफी हैवी होता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर ऐसा कैसे हो सकता है कि एक थिक पार्ट, काफी थिक पार्ट है वो हल्का है और काफी थिन पार्ट है आप उसको हैवी बता रहे हैं। ऐसा ऐसे हो सकता है। अगर मैं आपसे पूछूं एक सवाल, सवाल ये है कि अगर वन केजी कॉटन को वन केजी आयरन से कंपैरिजन किया जाए तो आपको क्या लगता है कौन सा हैवी होने वाला है, आयरन हैवी होगा या कॉटन हैवी होगा? यस, ये एक ट्रैप था जिसमें आप मोस्टली लोग फंस गए हो, क्योंकि वन केजी कॉटन और वन केजी आयरन दोनों ही सेम वेट के हैं। मैंने वन केजी पहले से मेंशन किया है। चलिए दूसरी बात पूछता हूं मैं कि अगर मैं सर्टेन वॉल्यूम में कॉटन ले लूं, उतना ही वॉल्यूम में आयरन लूं, तो अब तो पता है ना कि आयरन हैवी होगा। चाहे मैं कम वॉल्यूम में भी आयरन लूंगा तो भी आयरन आपका हैवी होगा, क्योंकि आयरन की डेंसिटी काफी ज्यादा होती है। बस यही घनत्व वाली चीज है, डेंसिटी वाली चीज है, जिसकी वजह से ओशन सरफेस काफी हैवी होता है। आपको पता होना चाहिए कि नियरली अगर डेंसिटी आपके ओशन सरफेस की थ्री है तो आपके कॉन्टिनेंट की टू पॉइंट सेवन होती है, तो टू पॉइंट सेवन मतलब आपका कॉन्टिनेंटल पार्ट जो है काफी लाइट होता है। दूसरी लेयर वो होती है मेंटल। मेंटल को हम क्या बोलते हैं, मीजोस्फेयर के नाम से भी जानते हैं। और मेंटल में मेनली होता है आपका सीमा से बना हुआ, जिसके अंदर सिलिका और मैग्नीशिया होते हैं। तो ओलिवाइन की फॉर्मेशन जो है आपके मेंटल के अंदर नजर आती है। तो क्या सवाल ये आता है कि सर मेंटल लिक्विड होता है क्या? That we will look upon, लेकिन मेंटल कंप्लीट लिक्विड नहीं होता, सेमी मॉल्टन स्टेज मेंटल की होती है। And finally we have core part, जिसको कि बैरिस्फेयर के नाम से भी जानते हैं, जिनके अंदर निकल और आयरन जो है वो डोमिनेटिंग होते हैं। Nickel and iron are dominating over here. तो if you will look at the diagram तो हमें पता लग जाता है यहाँ पे क्रस्ट है, मेंटल है और कोर है। कोर को भी फर्दर डिवाइड करते हैं आउटर कोर इनर कोर में, बट स्टिल हमारे पास ये तीन मेन लेयर देखने को मिलती है। तो इन मेन लेयर्स के बारे में अगर मैं स्टडी करूं तो मुझे पता लगता है कि यस, क्रस्ट वाला पार्ट जो है वो सबसे आउटर था, उसके बाद मेरे पास मेंटल आया, उसके बाद मेरे पास कोर आया। अब आपको पता होना चाहिए जो क्रस्टल पार्ट है, क्योंकि हमारे चैप्टर का जो नाम है वो है आपका the earth crust, इसलिए हम क्रस्ट के बारे में ज्यादा फॉर्मेशन या उसकी डेवलपमेंट पढ़ने वाले हैं। तो अर्थ के क्रस्ट में क्या होता है? Earth Crust बना होता है डिफरेंट डिफरेंट रॉक्स पार्टिकल का। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली ये रॉक पार्टिकल्स क्या होते हैं और कैसे आपका अर्थ का क्रस्ट जो है वो डेवलप होता है। तो राइट here अगर मैं बात करूं रॉक्स पार्टिकल की, तो specifically rock particle is nothing but ये एक क्या होता है, मिनरल की एक डिपोजिशन होती है, कॉम्पोजिशन होती है। तो accumulation of minerals, Accumulation of minerals will be named as rocks. तो काफी सारे मिनरल्स अगर एक जगह पे अक्यूमुलेट हो जाते हैं तो हम उनको क्या बोलते हैं, रॉक पार्टिकल बोलते हैं। तो डेफिनेटली आपके रॉक्स देखने को मिलते हैं वो अक्यूमुलेशन ऑफ मिनरल्स से नजर आते हैं। अब रॉक आपके अक्यूमुलेशन ऑफ मिनरल्स से नजर आ रहे हैं तो what we got, there are different types of rocks. Rocks जो है वो सेम नहीं होते, रॉक डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। तो डेफिनेटली मुझे यहाँ पे देखने को मिलता है कि रॉक्स को हम काफी बेसिस पे क्लासिफाई कर सकते हैं। अब इसमें हमें gc leong के अंदर देखने को मिलता है कि हमारा जो क्लासिफिकेशन है वो जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन दिया हुआ है। मतलब रॉक्स को हम डिवाइड करते हैं तो कुछ रॉक्स बोलते हैं इग्नियस रॉक्स होते हैं, कुछ आपके सेडिमेंट्री रॉक होते हैं, कुछ आपके मेटामॉर्फिक रॉक्स होते हैं। जानने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली ये रॉक सिस्टम कैसे डेवलप होता है। देखो जेन्युइनली जो हमने देखा उसमें हमें पता लगा कि क्रस्टल पार्ट जो अर्थ का है वो आउटर सरफेस है और वो सॉलिड भी है। मेंटल सरफेस जो है वो आपका सेमी मोल्टन या जेल स्ट्रक्चर में देखने को मिलता है। आगे आगे बढ़ेंगे तो अर्थ के इंटीरियर के अंदर टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। तो मेरे ख्याल से आप भी इस चीज को एडमिट करते हैं कि अगर इस तरीके से टेम्परेचर बढ़ेगा तो from high temperature to low temperature हमेशा ही ट्रांसफर होगा, और जो हीट ट्रांसफर होता है वो आपका होता है कन्वेक्शन पार्ट से। तो कन्वेक्शन से जब आपका हीट ट्रांसफर होता है तो मुझे पता लगता है लावा जो है आपका वो अर्थ सरफेस पे आ जाता है। जब वो लावा कूल होता है तो वो डिपॉजिट होता है और आपके इग्नियस रॉक्स की फॉर्मेशन करता है। तो उस लावा की कूलिंग से आपके इग्नियस रॉक्स की फॉर्मेशन होती है और वही रॉक पार्टिकल आपका क्या कहलाते हैं, प्राइमरी रॉक के नाम से भी जाने जाते हैं। अब एक चीज बताइए मुझे, क्या ये जरूरी है कि जो लावा राइज अप हुआ इंटीरियर ऑफ अर्थ के अंदर वो हमेशा ही आउटसाइड पे पहुंच पाए? अगर ऐसा हुआ तो कि कोई लावा राइज अप होना शुरू हुआ लेकिन वो इंटीरियर के अंदर ही कूल डाउन हो गया, तो क्या वो रॉक पार्टिकल नहीं बनाएगा? डेफिनेटली बनाएगा। लेकिन उस रॉक पार्टिकल को अगर कोई भी आपका सरफेस के अंदर लावा जो है आउटपोर नहीं हो पाया, यहाँ पे आके इधर ही कूल डाउन हो गया, तो उसको हम किसके नाम से जानेंगे? वो प्लूटोनिक रॉक्स कहलाएंगे। ठीक है, those will be named as plutonic rocks. Plutonic rocks का मतलब होता है ऐसे रॉक्स जो कि अर्थ के क्रस्ट के इंटीरियर के अंदर बने हुए हैं। ठीक है, अंडर दी क्रस्ट अगर कोई रॉक्स फॉर्मेशन होता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, उसको हम प्लूटोनिक रॉक्स के नाम से जानते हैं। तो right here I get to know कि आपका क्या होता है, प्लूटोनिक रॉक्स जो है वो रॉक्स होंगे जो अर्थ के इंटीरियर के अंदर बन जाते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो मुझे पता लगता है जैसे जैसे रॉक का आपका लावा जैसे जैसे ऊपर ट्रेवल करता है वैसे वैसे लावा के अंदर सिलिका का मटेरियल बढ़ता चला जाएगा। इसका मतलब ये होगा कि अगर मैं यहाँ पे बात करूं आपके ओशियन सरफेस की जो कि काफी थिन होता है, और अगर मैं बात करूं कॉन्टिनेंटल सरफेस की जो काफी थिक होता है, तो मुझे पता लगता है कॉन्टिनेंट से जो लावा बाहर आता है उसमें हाई सिलिका होता है।
और जो आपके ओशियन से लावा आता है उसमें लो सिलिका होता है। तो अगर लो सिलिका होगा तो डेफिनेटली ये लावा क्या कहलाएगा, ये लावा हम बोलते हैं बसाल्टिक लावा, ठीक है, बसाल्टिक या फिर बेसिक वर्ड हम इसके लिए यूज करते हैं, बसाल्ट या बेसिक वर्ड यूज करेंगे। जिस लावा में सिलिका का मटेरियल ज्यादा होगा उसको एंडेसाइटिक टाइप ऑफ वोल्केनिज्म बोलते हैं, या फिर हम इसको बोलते हैं एसिडिक लावा। इसको हम क्या बोल सकते हैं, acidic lava. So there are differences in between two lava. एक लावा ऐसा होता है जिसमें सिलिका ज्यादा होगा, एक लावा ऐसा होगा जिसमें सिलिका कम होगा। अब क्योंकि यहाँ पे इग्नियस रॉक्स फॉर्मेशन हुई है, अगर हाई सिलिका हुआ तो वो लावा आपका एसिडिक लावा की फॉर्म कहलाएगा, तो इसलिए उसको एसिडिक लावा बोलते हैं। अगर उसके अंदर सिलिका मटेरियल कम हुआ तो वो लावा क्या कहलाएगा आपका, बेसिक या फिर बसाल्टिक लावा होता है। एक और प्रॉपर्टी मैं बताना चाहूंगा आप लोगों को यहाँ पे कि एसिडिक जो लावा होता है उसकी स्टिकीनेस काफी ज्यादा होती है, मतलब वो एक जगह पे बहुत ज्यादा अक्यूमुलेट हो जाता है और अक्यूमुलेट होगा तो डेफिनेटली मुझे क्या देखने को मिलेगा, आपकी रॉक की फॉर्मेशन माउंटेन की फॉर्मेशन में बदल जाती है। लेकिन अगर मैं बात करूं बेसिक या बसाल्टिक लावा की, तो वहां पे विस्कोसिटी बहुत कम होती है। विस्कोसिटी कम होने की वजह से वो काफी लंबे एरिया के अंदर स्प्रेड करता है। लंबे एरिया में स्प्रेड अगर बसाल्टिक लावा करेगा तो पूरे कवर कर देगा आपके ओशन सरफेस को, एंड डेफिनेटली हमें पूरा कंप्लीट ओशन सरफेस जो है कवर नजर आता है। नेक्स्ट आपके पास होते हैं इग्नियस रॉक्स के बाद में सेडिमेंट्री रॉक्स। देखो नाम से ही समझ आ रहा है सेडिमेंट्री, तो मतलब क्या होगा, जब आपके इग्नियस रॉक्स के ऊपर कोई एक्स्ट्रा फोर्सेस लगते हैं, फॉर एग्जाम्पल सनलाइट हो सकता है, आपका विंड हो सकता है, आपका वाटर हो सकता है, ये सारे रेनफॉल हो सकता है, ये सारे फोर्सेस जो है आपके इग्नियस रॉक्स को किसके अंदर कन्वर्ट करते हैं, सेडिमेंट्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। उसी तरीके से आपका सेडिमेंट्री रॉक की फॉर्मेशन होती है। तो मतलब if any of the physical force is implementing on the igneous rocks, अगर किसी प्रकार का बाह्य बल जो है वो आपके इग्नियस रॉक्स के ऊपर लगता है तो मुझे क्या नजर आता है, सेडिमेंट्री रॉक्स नजर आते हैं। सेडिमेंट्री रॉक्स का आप एग्जाम्पल समझ सकते हो, जैसे कि सैंडस्टोन है वो एक टाइप के सेडिमेंट्री रॉक्स की तरह देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। सैंडस्टोन जो आपके हैं वो आपके सेडिमेंट्री रॉक्स की तरह देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो कई बार ऑर्गेनिक वे से भी सेडिमेंटेशन होता है, जैसे लाइमस्टोन्स हैं, कैलकेरस है, वो ऑर्गेनिक सेडिमेंट्स होते हैं। और अगर केमिकल कंपोजिशन से ब्रेकडाउन हुआ है, फोर्सेस लगे हैं, तो उसमें आपका रॉक सॉल्ट जो है उसका एक बेस्ट एग्जाम्पल बन जाता है। इवन आपने सुना होगा लाइमस्टोन टोपोग्राफी। लाइमस्टोन टोपोग्राफी वो टोपोग्राफी होती है जिसके अंदर कैलकेरस अमाउंट ज्यादा होता है, इसकी वजह से जब इवन वाटर भी वहां से फ्लो करता है तो वो केमिकल रिएक्शन करता है, एंड दैट्स वाई एक अलग ही टोपोग्राफी देखने को मिल जाती है। ये सारी चीजें आपकी सेडिमेंटेशन में कहलाएंगी। और अगर इसी रॉक्स के ऊपर हाई प्रेशर या हाई टेम्परेचर का इंप्लीमेंटेशन होता है तो ये रॉक पार्टिकल आपके मेटामॉर्फिक रॉक्स के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल आप देख सकते हो, जैसे क्ले पार्टिकल आपके स्लेट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, इसी तरीके से आपका जो लाइमस्टोन है वो मार्बल में कन्वर्ट हो जाता है। इसी तरीके से आपका सैंडस्टोन जो है वो क्वार्ट्ज के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। मतलब जब भी हम क्ले के ऊपर, लाइमस्टोन के ऊपर, सैंडस्टोन के ऊपर हाई प्रेशर और टेम्परेचर इंप्लीमेंट करते हैं तो आपका क्ले पार्टिकल स्लेट में कन्वर्ट होगा, आपका लाइमस्टोन मार्बल में कन्वर्ट होगा, आपका सैंडस्टोन जो है वो क्वार्ट्ज के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो मतलब these are inter inter convertible. तो क्या मैं ये नहीं बोल सकता कि इग्नियस के ऊपर सेडिमेंट्री, सेडिमेंट्री से मेटामॉर्फिक, तो ये रॉक्स तो एक दूसरे के अंदर इंटरचेंज हो सकते हैं। और अगर इंटरचेंज हो सकते हैं तो इसको एक अप्रोप्रिएट वर्ड दिया जाता है जिसको क्या बोलते हैं, रॉक साइकिल। इसको अप्रोप्रिएट वर्ड क्या दिया जाता है आपका, रॉक साइकिल। रॉक साइकिल का मतलब होता है आपका इग्नियस रॉक्स जो है आपके वो मेटामॉर्फिक में कन्वर्ट होंगे और मेटामॉर्फिक रॉक्स आपके क्या है, सेडिमेंट्री में कन्वर्ट हो सकते हैं, सेडिमेंट्री इधर उधर। ये मतलब साइकिल जो है वो कोई वन वे नहीं है। I know आप ये सोच रहे होंगे सर इग्नियस तो सेडिमेंट्री में कन्वर्ट होंगे फिर मेटामॉर्फिक बनेगा, नो दैट इज रॉन्ग। ये साइकिल जरूर है, ये इंटरकन्वर्टिबिलिटी जो है it is not one way cycle, ये आपके मल्टीपल वेज में इंटरकन्वर्टेबल होते हैं। That's why I had made this cycle like this. So rock cycle जो है आपका वो इस तरीके से कंप्लीट होता है जब आपके सेडिमेंट्री मेटामॉर्फिक में, मेटामॉर्फिक इग्नियस में, इग्नियस सेडिमेंट्री में ऐसे कन्वर्जन जो है आपका वो देखने को मिल जाता है। सो दैट इज देयर, जो कि मुझे रॉक की काफी अच्छी प्रॉपर्टी नजर आती है। अब अगर मैं बात करूं आपसे इग्नियस रॉक्स के बारे में तो मुझे पता लगता है, जैसा कि मैंने आपको नाम दिया कि igneous rocks are also named as primary rocks, तो इनको किस नाम से भी जाना जाता है आपका, प्राइमरी रॉक्स के नाम से भी इनको जाना जाता है। प्राइमरी रॉक्स के नाम से इनको अगर हम जानेंगे तो definitely you can see right here कि जब भी आपका मैग्मा चैम्बर इंटीरियर में होगा और वहां से जब लावा बाहर निकलेगा और यहाँ डिपॉजिट होगा तो सबसे पहले जो रॉक्स की फॉर्मेशन होगी वो क्या कहलाएंगे आपकी, basically they will be named as igneous rocks. तो अगर यहाँ पे देखेंगे तो इग्नियस रॉक्स जो है वो कैसे फॉर्म होती हैं आपके, मैग्मा से फॉर्म होती हैं। और अगर वो मैग्मा क्या हो गया, डीप विद इन द अर्थ हो गया, तो उसको हम प्लूटोनिक भी बोल देते हैं। अगर वो magma deep within the earth cool और हार्ड हो गया तो that will be named as plutonic rocks. So that is there. अब मुझे पता लगता है कि ये आपके आयरन के ऑक्साइड्स के अंदर, आपके एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स के अंदर ये काफी ज्यादा रिच होते हैं। तो आयरन ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ये सब चीजें जो हैं आपके वो काफी ज्यादा होती हैं इस पर्टिकुलर केस के अंदर। So it is quite simple to understand, बड़ी आसानी से हम इसको समझ सकते हैं इस केस में। तो यहाँ पे मुझे पता लगता है जब टाइप्स ऑफ इग्नियस रॉक्स की मैं बात करता हूं तो मुझे पता लगा एक तो चीज सबसे पहले कि इंट्रूसिव रॉक्स होती हैं। इंट्रूसिव रॉक्स का मतलब एक ऐसी रॉक्स जो आपका क्या होगा, अर्थ के इंटीरियर के अंदर ही क्या हो जाती है, कूल डाउन हो जाती है। तो cooling time thousand of years होता है इनका, लेकिन ये क्या हो जाती है आपका टेक्सचर स्मॉल से मीडियम होगा, बट ये क्या हो जाएंगे आपके इंट्रूजन की फॉर्मेशन में होंगी। एक्सट्रूसिव रॉक्स का मतलब होता है ये ऐसी रॉक्स होंगी जो विद इन सेकंड वैसे बहुत फास्ट ये कूल डाउन हो जाती हैं, और अगर ये रॉक्स फास्टर कूल डाउन होंगी तो मुझे एक और भी चीज पता लगती है कि जब आपका फास्टर कूलिंग होती है ना तो फिर आपके पार्टिकल बहुत छोटे-छोटे होते हैं, और अगर आपका कूलिंग बेसिकली थोड़ा सा स्लो होती है तो स्मॉल टू मीडियम पार्टिकल्स देखने को मिलते हैं। और एक आपका प्लूटोनिक है जिसको मिलियन ऑफ ईयर्स लगते हैं इसको कूल डाउन होने में, तो मतलब ये काफी लंबा टाइम भी ले लेती हैं रॉक पार्टिकल्स कूल होने के लिए। So that is quite simple, जिनकी हम कैटेगराइजेशन इनके कूलिंग के इफेक्ट के हिसाब से दे सकते हैं। और कूलिंग का इफेक्ट ही ये डिसाइड करता है कि किसी रॉक के अंदर क्रिस्टल का साइज जो है वो स्मॉल होगा या फिर लार्ज होगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज कि इग्नियस के बाद आता है आपका सेडिमेंट्री रॉक्स। तो जैसा आपसे बात की थी मैंने कि सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे होंगे, इरोजन से, डिपोजिशन से, इसी से आपके सेडिमेंट्री रॉक्स फॉर्मेशन होगा। तो जो भी एक्सोजेनिक, इन फोर्सेस को एग्जैक्टली बोलते हैं एक्सोजेनिक फोर्सेस, की जो बाहर से फोर्सेस लगते हैं आपके, वो इसको क्या करते हैं, they will compel this to get new rocks to get form. तो ये आपका एक्सोजेनिक फोर्सेस के अंदर नजर आता है। तो sedimentary rocks are the types of rock जो कैसे फॉर्म होंगे आपके डिपोजिशन से। स्मॉल पार्टिकल्स अक्यूमुलेट होते जाएंगे, सब, सबसिक्वेंट पार्टिकल और मिनरल डिपॉजिट होते चले जाएंगे, दूसरी बॉडी से भी आपके पार्टिकल डिपॉजिट होंगे और डिपोजिशन से आपके रॉक्स पार्टिकल्स बन जाते हैं। ये जो पार्टिकल्स होते हैं वो आपके नॉन क्रिस्टलाइन्स होते हैं, एनिमल्स के फॉसिल्स इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। आप देख सकते हो ना कि अगर मान लो इग्नियस रॉक्स बने होंगे और वो जब डिसोसिएट होंगे तो आपको नहीं लगता कि वो एनिमल को नीचे क्या करेंगे, सबडक्ट कर देंगे, डिप्रेस करेंगे, एनिमल उनके नीचे आएंगे तो डेफिनेटली फॉसिल्स जो हैं आपके प्लांट के, एनिमल्स के, अदर ऑर्गेनिजम्स के फॉसिल्स जो हैं हमें देखने को मिल जाते हैं। इसलिए जो कोल हमें मिलता है, पेट्रोल जो हमें मिलता है, वो सब कहाँ मिलता है, आपके सेडिमेंट्री रॉक्स के अंदर देखने को मिलता है। अब देखो सेडिमेंट्री रॉक्स बने, लावा से इग्नियस रॉक्स बने, आपको नहीं लगता अगर वॉल्केनिज्म दोबारा से हुआ, दो प्लेट एक दूसरे से टकरा गई, अगर ऐसा कुछ हुआ तो डेफिनेटली हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर जो है इसके ऊपर रॉक्स पे लगना शुरू हो जाएगा। हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर जो आपके रॉक्स पे लगना शुरू हो जाएगा और इसको बोलते हैं मेटामॉर्फिज्म। इसको क्या बोलेंगे हम, मेटामॉर्फिज्म। तो जब भी आपका over the period of time high pressure और हाई टेम्परेचर, हाई हीट जो है देखने को मिल जाती है किसी केमिकल एक्टिविटी के साथ में, तो उस केस में आपकी इग्नियस या sedimentary rocks they will be converted into the metamorphic rocks. काफी ज्यादा सॉलिडिफाई हो जाते हैं, काफी ज्यादा लेयर जो है फॉर्मेशन हो जाते हैं। जैसे आप स्लेट की फॉर्मेशन दे सकते हो, सचिस की फॉर्मेशन, जेनेसिस की फॉर्मेशन, मार्बल की फॉर्मेशन, इग्लोगाइट की फॉर्मेशन। तो मतलब मल्टीपल पार्ट्स जो हैं आपके वो डेवलप हो जाते हैं, मल्टीपल मिनरल्स जो हैं वो किसी अलग कंपोजिशन में डेवलप हो जाते हैं। So that is we found in case of metamorphic rocks. Now when it comes to the earth movement, तो अर्थ का मूवमेंट भी आपके मेटामॉर्फिज्म के ऊपर या अर्थ की बेसिकली जो रॉक्स की डेवलपमेंट उसमें काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कैसे करता है, देखो।
हमने बात की इग्नियस रॉक्स की, आपको नहीं लगता उस केस में भी अर्थ का मूवमेंट ही हो रहा था? क्योंकि लावा जैसे जैसे आउटपोर हुआ तो लावा ने अर्थ के ऊपर प्रेशर बनाया होगा, जब अर्थ का क्रस्टल पार्ट एक्सपेंड हुआ तो लावा आउटपोर हो पाया। सिमिलरली जब आपके एक्सोजेनिक फोर्सेस लग रहे थे तब भी तो लैंडस्लाइड होता है, ठीक है, लैंडस्लाइड देखने को मिलता है, वैली डेवलपमेंट देखने को मिलता है, तो भी आपका क्या हो गया, सेडिमेंट्री रॉक्स की फॉर्मेशन हुई है। एंड देन आफ्टर अगर दो प्लेट, अगर एक प्लेट दूसरी प्लेट की तरफ मूव कर रही है और हाई टेम्परेचर प्रेशर बना रही है, तो वो भी तो आपका फोर्स तर एक तरीके से मूवमेंट ऑफ फोर्स नजर आता है, मूवमेंट ऑफ अर्थ नजर आता है। तो मतलब मूवमेंट ऑफ अर्थ जो है इट इज इंपॉर्टेंट पार्ट। अब मूवमेंट ऑफ अर्थ दो तरीके से होता है, दो फोर्सेस से होता है, एक ऐसा फोर्स जो एंडोजेनिक होगा, एक ऐसा फोर्स जो एक्सोजेनिक होगा। मतलब, मतलब ये हुआ कि एक ऐसा फोर्स जो अर्थ के इंटीरियर से लग रहा है, एक ऐसा फोर्स जो अर्थ के इंटीरियर से लग रहा है, वो आपका क्या कहलाएगा, एंडोजेनिक फोर्स कहलाएगा। अब अर्थ के इंटीरियर से कैसे फोर्स लगता है, जैसे आपने लावा देखा था, वही फोर्स क्या होता है आपका एंडोजेनिक फोर्स होता है। मतलब वो सडन भी हो सकता है और वो आपका स्लो फोर्स भी हो सकता है। तो that is a different aspect कि सडन हो गया, स्लो होगा, जैसे अर्थक्वेक आ गया, वोल्केनिज्म हो गया, लैंडस्लाइड हो गया, ये सब क्या है, ये आपके सडन फोर्स में आते हैं। लेकिन जब मैं बात करता हूँ कोई माउंटेन बिल्डिंग, जैसे आप हिमालयाज को देखते हो तो आपने सुना होगा कि हिमालयाज राइज कर रहे हैं, लेकिन बहुत स्लोली करते हैं ना। ऐसा थोड़ी होता है कि आज हम सोए, सुबह उठे तो मैंने देखा कि हिमालयाज काफी ज्यादा राइज कर चुके, बहुत स्लोली मूवमेंट होता है, तो वो क्या कहलाता है आपका डायस्ट्रोफिक। और दूसरे फोर्स होते हैं एक्सोजेनिक, जो कि किसी बाहर के फोर्स से, बाहर के किसी एलिमेंट से लगते हैं, जैसे रिवर से लग सकते हैं, विंड से लग सकते हैं, ग्लेशियर से, सी वाटर से, इनसे जो इंप्लीमेंटेशन होगा वो आपका मूवमेंट कहलाएगा एक्सोजेनिक। तो ये मूवमेंट दोनों ही आपके लिए अर्थ की लैंड को डिफॉर्म करने में और नए लैंडफॉर्म को डेवलप करने में काफी ज्यादा अकाउंटेबल होते हैं। तो मतलब दीज आर नेचुरल और फिजिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो आपके इस तरीके से एक्ट करते हैं, लैंडफॉर्म की डेवलपमेंट ये करते चले जाते हैं। हालांकि एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, it is not something which is suddenly हो जाता है। एक इग्नियस रॉक्स मेटामॉर्फिक में, मेटामॉर्फिक आपके सेडिमेंट्री ऐसे कन्वर्ट नहीं होता, बहुत स्लोली वो कन्वर्जन होता है, काफी लंबे टाइम के बाद में वो कन्वर्जन जो है देखने को मिलता है। बट यस, अर्थ का मूवमेंट जो है वो इक्वली अकाउंटेबल होता है when it comes to the formation of rock particle. So this is the part 1 of chapter 2. Very soon we will come with, tomorrow we will come with the chapter 2 part 2. And right there I would like to invite you all for the happy Diwali, क्योंकि आपकी दिवाली जो है that is, uh, superb, uh, that must be superb for everyone, क्योंकि लाइट लेके आती है दिवाली आपकी लाइफ में। And right there I get to know कि आपका दिवाली के ऊपर study iq की तरफ से आपको प्यारे प्यारे जो गिफ्ट मिल रहे हैं, that is the affordable education के पर्सपेक्टिव से StudyIQ is always ahead. And right there you get to know कि जो भी ऑप्शनल आपका सब्जेक्ट है, स्पेसिफिकली ज्योग्राफी है, तो मैं बता देता हूँ आपका फोर्टीन नवंबर से बैच न्यू स्टार्ट हो रहा है, लेकिन अदर ऑप्शनल जो है they are also starting new batches. आप ज्वाइन कर सकते हैं अफोर्डेबल प्राइस के लिए। एडमिशन लेने के लिए आप कपिल लाइव का कोड यूज करेंगे, you will be getting maximum discount out of here. Okay, yes, and if you are searching for the foundation batch, then there you can use again the Kapil Live code. There also you will be getting the maximum discount, but these discounts are only valid up to what? Up to 26th of October.
Because this is a Diwali occasion, जिसकी वजह से आपको क्या मिल रहा है, एक अफोर्डेबल एजुकेशन study iq की तरफ से आपका गिफ्ट समझेंगे आप, ठीक है। ओके गाइस, नेक्स्ट डिस्कशन में फिर से मिलते हैं। इस सेशन की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप कपिल भारद्वाज ऑफिशियल का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं Kapil dot Bhardwaj twenty twenty two insta handle पे। अगर कोई क्वेरीज है आप मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। Take care, bye bye, all the best, जय हिंद, happy Diwali to everyone.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।